स्पीकर वी जूशी की एक और वीडियो में आपका स्वागता रोहनेस्ट रिव्यू मैं पपी पर दे रहा हूँ जो की हसकी ब्रीड की है और आज मैं आपको कुछ ऐसी चीजें इसकी दिखाऊंगा जिससे आप पता लगा सकते हो कि ये हसकी प्योर है और ये हसकी आप अगर 30,000 का 32,000 का ले रहे हो तो वर्थ है मेरे पास पपी मैं लेकर आया हूँ जर्मन शेफिट के बारे में भी मैं रिव्यू दे देता अगर मेरा चैनल पहले होता वो तो भी बड़ा है खैर उसके बारे में भी मैं वीडियो बनाऊंगा क्योंकि मैं चाहता हूँ आज पपी की market लोग लेना चाहते हैं धरले से और साथ ही लोगों की first और last choice यही होती है कि उनका जो भी वो पपी ले रहे हैं उनका पैसा है जो वर्थ हो क्योंकि जब हम को इतनी knowledge नहीं होती लेकिन जब हम ले लेते हैं और बाद में जिसको knowledge होती है जिसके पास already dog होता है पपी होता है तो आज ही की ये वीडियो end तक देखिएगा हर एक बारी की से चीज मैं आपको बताऊंगा कि पपी जो है वो असली है या नकली है खास तो और पर मेरे पास जो इस हाथ में है ये मेरी female husky जिसका नाम है giftie तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले तो husky की जो पहचान है और मैं आपको बता दूँ कि कोई भी पपी अगर आपने लेना है तो 30-35 दिन के बाद ही लेना है जी हाँ दोस्तों कम से कम एक महीना आपने पपी को रखना है तो यानि कि अगर आप पपी लेने जा रहे हैं और उसके owner से आप जाएंगे या 37 डेज के बाद भी आप लेकर जा सकते हैं मैं इसको 37 में दिन लेकर आया था 37 में दिन मान लो पूरा हो गया था शाम को लेकर आया था तो महीने के बाद ही आप पपी को लेजे क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक महीने के अंदर हम जो हमारे अंदर rituals के according में चलेगा था कि हम जाएं कि बाई एक महीने का बच्चा हो जाए पपी हो जाए तो हम बाद में ही सारा कुछ करते हैं तो पहली चीज तो मैं आपको यह रहाए दूसरी चीज अब इनकी आंखों में थोड़ा सा होता है कहीं की जाधा blue होता है इसकी totally blue eyes तो आप देखो यह देखो तो यह pure है अगर थोड़ी खळलकी कम होगी कोई issue नहीं है इनकी briefs का अलग फरक होता है लेकिन जो ब्लैक अन क्ष़ची है उसकी blue आखें होती है तो आप देख लीजीगा कि अगर उसकी ब्लू आंके है तो वो ओरीजिनल हसकी है नमबर दो यह है कि यह देखिए यह जो इसकी शेप है जिसमें कैनेडा का जंडा टाइप लगा हुआ है तो यह जो है यह भी एक इसकी फैचान होती है यह आई ब्रो से लेकर ब्रो में यह तो यह देखिए आप समझी गए यह देखिए तीन जो चीजें यह देखिए एक्जेक्ट और इसके बाद आप यह भी देखो कि पपी कितना स्ट्रॉंग है अब आप 35 दिनों के बाद चतिस दिनों के बाद ले आए हैं आप देख रहे हो कि पपी है जो वह कितना एक्टिव है स्ट्रॉंग है वो भी आपको देखना ज़रूरी होता है और उसको आप कैसे रेकरनाइज कर सकते हो यह देखिए इसके पंजे इसके पंजे हैं जो इसके मसल्स हैं बोन्स हैं वो काफी मजबूत है यह देखिए इसका पंजा यह सिरफ 38 49 दिनों के और इसका यह देखिए आप इसका पंजा कितना स्ट्रॉंग है यह देखिए आपको ऐसे स्टार्टि यह देखो कैसे इसकी जो है शेप बनी हुई है तो आपको पता लग जाएगा कि यह जो है और जो रीजिनल होते हैं उनकी जो ग्रोथ है वो डे बन से होनी शुरू हो जाती है जी देखे वाल दे रहा हूं तो इसकी ग्रोथ है जो आप देख सकते हो लेकिन फिर भी डेवन जो मैं लिकर आया था को कुछ नहीं ऐसा वो दे रहे थे और आप देखिए इसकी बॉन लेडी तो इसकी बॉन से यह देखिए आप नीचे ऐसे लगता है जैसे इतने जूता डाला हुआ है तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आपके पपी की बॉन्स भी मस्बूत है ग्रोथ अच्छी डेवन से प कि और बता बोल देते हैं कि नहीं जी तो 35 दिनों की है क्यूंकि उन्होंने पपी को बेचना होता है तो मैंने क्या किया था मैंने इसका देखा THAA KİEZ जो छोटी पपी होती है उसके दांत नहीं आते हैं आप देखिए इसके 35 दिनों की है और इसके दांत यह देखिए ऐसे हैं मतलब छोटे हैं हैं लेकिन कम हैं यह देखिए यह देखिए और जो 30 दिनों से नीचे होते हैं उनके इतने दांत नहीं होते हैं तो उससे भी आप अ पूरे दांताई में यह तीज दिनों के उपर थी, तो यह भी मैंने यह चीज देखी, इसके साथ यह आप इनके कानों से भी लगा सकते हैं, तो जो फेस है पहले तो आपको पता ही चल जाएगा, कि थी और इसके कान सामने की ओर होते हैं, जब यह सुनती है कुछ तो इधर- और रहे हुं इसलिए एक थोड़ा से देखिए कैसे चल हिए यह देखिया इसकी पोस्च्चर देखिए सब्सक्ते पर को दिखा नदे लगए से यह कर से कुशा काट रही है यह 활 में काल नहीं रही है और तो इसके साथ ही ये, ये देखिए, ये सारी कोटिंग आपको देखनी होगी, ये जो प्लैक है, जो ब्लू है, सारी कोटिंग इसकी आपको देखनी होगी, नीचे से भी, एक मिला कोशिश करता हूँ, ये देखिए, ये ऐसे इसकी कोटिंग बनी होती है, तो ये देखिए और आपको पता चल जाएगा कि ये original है आज का ये वीडियो था honest review of original puppy यानि कि आप how can you check कि आपका puppy असली है या नकली है क्योंकि आज के टाइम में cross बहुत होती है इनकी जब इनको पैता करना होता है तो लोग हैं जो वो कई बार original stud से नहीं करवाते हैं crossing तो उसकी वज़े से इनकी जो growth है वो उस हिसाब से नहीं हो पाती है और ये उतने original नहीं हो पाते हैं कईयों के colors vary करेंगे उनकी नसले अलग हैं तो उस चीज़ पर भी मत जाईएगा कईयों की जो ये black coating है वो brown होगी और उसका कोई ऐसा चीशू नहीं होता है लेकिन अगर आप सिर्फ black and white का शोखीन आप शोख रखते हो तो ये इसमें आपको मैंने पूरा review दे ही दिया है कि original puppy के ये signs होते हैं क्योंकि भाई हम 30 से 35 जार रुपय लगा रहे हैं और हमें पूरा हग बनता है कि हमें पता हो तो ये वीडियो आपके लिए काफी कारगर सिद्ध होगी अगर मैंने कोई कमी छोड़ी है तो कमेंट कर दीजीगा कि और किस चीज से हम इसको पता लगा सकते हैं वीडियो अच्छे लगी इसको शेर कर दीजीगा अगर आप हसकी पपी लेने की सोच रहे है तो ये वीडियो आपके लिए काफी फाइदे मंद होगी और कोई लेना चाहता है तो उसको ये वीडियो शेर कर दीजीगा तांकि उसको मदद मिल सके थैंकी सो मच